Hello everyone, welcome to my channel. Hope आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं IBPS PO और क्लर्क के लिए टू do list provide कर रहा हूँ, जो भी जो कि काफ़ी एनालाइज और आप लोगों को बहुत अच्छे से टॉपिक ढूंढ कर लाया हूँ कि आप कैसे प्री और मेंस को कैसे साथ में कवर कर सकते हैं। और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप स्पेशली IBPS PO और क्लर्क को टारगेट कर रहे हैं, क्योंकि जैसा आप लोगों को पता है कि अभी रिसेंट में ही एग्जाम हुआ है, बहुत सारे स्टूडेंट को सक्सेस मिला है, बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं सक्सेस मिला है, बहुत सारे स्टूडेंट कुछ मार्क्स से रह गए हैं। तो अगर आप अपने प्रिपरेशन को थोड़ा सा और एफर्ट डालिएगा तो आपके प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो जाएगा। यहाँ पे मैं बिगनर्स और एक्सपीरियंस दोनों स्टूडेंट के लिए बताने वाला हूँ कि आप लोगों को क्या करना है डेली बेसिस पे, कहाँ से टॉपिक कवर करना और कैसे टॉपिक करना। इससे पहले पाँच वीडियो अपलोड हो चुका है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप बिगनर्स स्टूडेंट हैं तो आप पहले जाके वो वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि ये एक सीरीज़ है, आपको मैं सब कुछ लाइन बाय लाइन बता रहा हूँ। चलिए देखते हैं कि आज के टू do list में आप लोगों को क्या करना है, कौन सा टॉपिक कवर करना है। जो भी मैं बताता हूँ वो स्मार्ट स्ट्रैटेजी होता है। आप लोगों को day six daily to do list अभी नहीं तो कभी नहीं। बिगनर्स के लिए मैं पहले आप लोगों को बता दे रहा हूँ कि इंग्लिश सेक्शन में आप लोगों को इससे पहले मैं आप लोगों को नाउन, वर्ब और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट और टेंस पढ़ने के लिए बोला था। आज आप लोगों को एडजेक्टिव पढ़ना और जैसे ही आप कोई भी ग्रामर के चैप्टर पढ़ते हैं तो उसके बेसिस पे आप बहुत सारे क्वेश्चन जरूर प्रैक्टिस करें, क्योंकि जब तक आप लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करिएगा तब तक आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में ही नहीं आएगा और ज़्यादा दिन तक याद भी नहीं रहेगा। और फिर इतना कर, ये आप नीतू मैम के बुक से भी फॉलो कर सकते हैं, या फिर आपके पास अड्डा भी, अड्डा का बुक हो, कोई भी आपका इंग्लिश का ग्रामर का बुक होगा तो आप उस बुक से फॉलो कर सकते हैं। अगर आपके बुक नहीं, आपके पास बुक नहीं है तो मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाके वहाँ बहुत सारे बुक आपको अवेलेबल है पीडीएफ फॉर्म में, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। फिर आपको डेली बेसिस पे आप लोगों को एडिटोरियल तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे ऐप मिलते हैं, बहुत सारे आप लोगों को चैनल मिल जाएगा जहाँ एडिटोरियल और वोकैब बताया जाता है, तो आप वहाँ से कवर कर सकते हैं। एडिटोरियल के लिए अगर आप लर्निंग पीरियड में आपको खुद से पढ़ना नहीं, पढ़ने में समझ में नहीं आता है पढ़ने के बाद, तो आप निमिषा मैम के चैनल को फॉलो कर सकते हैं, वहाँ मैम डेली एडिटोरियल और वोकैब बताती है। कवर करने के बाद आपको कम से कम आरसी और क्लोज टेस्ट करना है, क्योंकि आपका इंग्लिश सेक्शन यही दोनों स्ट्रॉन्ग कर सकता है और आपको मार्क्स गेन मार्क्स गेन करके दिला सकता है। एक्सपीरियंस स्टूडेंट वालों को एक सेक्शनल टेस्ट देना है। Perfection batch by Nimisha ma'am जो आपको अन अकेडमी में फ्री क्लासेस कराती है या फिर वो अपने यूट्यूब चैनल पे भी कराती है, तो आप उनको ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि वहाँ से आप लोगों को आप बैंक एग्जाम में जितने टाइप्स के टॉपिक्स जो क्वेश्चन आते हैं वो वहाँ से आप लोगों को कवर हो जाएगा। फिर आप लोगों को मैच द कॉलम से क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है और सेंटेंस इंप्रूवमेंट से आपको बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और फिर और फिर जो एक्सपीरियंस स्टूडेंट है उनको भी ये आप लोगों को कवर करना है डेली एडिटोरियल और वोकैब है, ये बिगनर्स और एक्सपीरियंस दोनों स्टूडेंट के लिए।
फिर आप लोगों को मैथ में कंप्लीट परसेंटेज पढ़ना है, जो भी बिगनर्स स्टूडेंट है परसेंटेज जब भी पढ़िए बहुत अच्छे से पढ़िए, कॉन्सेप्ट को क्लियर करिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका, अर्थमेटिक का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, मैं आप लोगों को बताता हूँ। इसके लिए मैं आप लोगों को दो दिन का टाइम दिया हूँ, दो दिन में आप लोगों को कवर करना है। आप कैसे भी कवर करिए लेकिन दो दिन में कवर कर लीजिए ताकि अच्छे से आगे के और भी क्वेश्चन आप कर सके। कम से कम बेसिक अच्छे से कर लीजिएगा और जब भी कवर कर लेंगे तो उसके बाद आपको कम से कम फिफ्टी क्वेश्चन आप लोगों को चैप्टर से करना है। जिस दिन आप पढ़ेंगे उस दिन ही फिफ्टी क्वेश्चन करना है, क्योंकि अगले दिन के भरोसे रहिएगा तो फिर सब कुछ भूल जाइएगा। और बिगनर्स वालों, एक्सपीरियंस वालों को आपको पीडीएफ भाई आशीष अरोड़ा सर जो पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं मंथली मैगजीन, तो वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं। फिर पाँच डीआई करना है आप लोगों को, जो बेस्ट क्वेश्चन होना चाहिए, जो रिसेंट एग्जाम में पूछा गया वो क्वेश्चन आप लोगों को प्रैक्टिस करना है। फिर थर्टी क्वेश्चन आप लोगों को वीक चैप्टर से करना, जो भी लगता है आप लोगों का ये वीक चैप्टर है तो वहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, क्योंकि एक भी चैप्टर छोड़ना, मिस करना बहुत बेवकूफ़ी वाला काम है, क्योंकि हर चैप्टर से एक नई क्वेश्चन पूछा जाता है। और प्रैक्टिस करना स्पीड मैट, स्पीड मैट आप लोगों को पता ही है कि क्या क्या प्रैक्टिस करना रहता है, तो आप यहाँ से अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा। फिर देख लीजिए आप लोग रीजनिंग में कंप्लीट कोडिंग एंड डिकोडिंग करना है। जब भी आप कोडिंग एंड डिकोडिंग पढ़ रहे हैं, जो भी बिगनर्स स्टूडेंट है, तो जितने टाइप्स के क्वेश्चन बनते हैं वो सारे टाइप्स के आपको कवर करना है, जैसे कि चाइनीज कोडिंग डिकोडिंग, या आप अंकुश लांबा सर को फॉलो कर सकते हैं, या फिर अड्डा के चैनल पर भी फॉलो कर सकते हैं सौरभ सर को। फिर उसके बाद आपको ढेर सारा प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस के लिए आपको स्मार्ट कीड़ा ऐप मिल जाएगा या मेरे टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ मिल जाएगा। फिर आप लोगों को जो भी एक्सपीरियंस स्टूडेंट है वो लोगों को पांच पजल्स करना है मेंस लेवल्स के, सेक्शनल टेस्ट देना और टॉपिक वाइज क्विजेस करना है, जो कि आप स्मार्ट कीड़ा ऐप से कर सकते हैं। वहाँ पे आप लोगों को ढेर सारे क्विजेस मिल जाएंगे बिल्कुल ही फ्री, तो आप वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं।